आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, so let us solve the given problem. क्या बोला है, particle is moving under a constant acceleration that is 3 meter per second square. Initial velocity of particle is also given that is the 10 meter per second. हमसे पूछा है distance travelled by particle in fifth second and five second में डिस्टेंस बताना है, पहली बात तो ये है। और दूसरे पार्ट में पूछा है इन पार्टिकुलर फिफ्थ सेकेंड में पार्टिकल के द्वारा ट्रेवल किया गया डिस्टेंस क्या होगा। Let us see what is the concept is going to use in this type of problem. जहाँ पे डिस्टेंस पार्टिकुलर फिफ्थ सेकंड में पूछा है और जीरो से लेके फिफ्थ सेकंड के बीच में पूछा है। अगर मैं सिंपल सा इसका एक डायग्राम रिप्रेजेंटेशन करूं तो क्या होने वाला है। एक सिंपल सा अगर हम वन डी मोशन का केस कंसीडर करते हैं कि suppose this is our particle which start its motion at t equal to 0 and initial velocity of particle that is the given that u equal to 10 meter per second। हमने इनिशियल वेलोसिटी पार्टिकल की कंसीडर की और पार्टिकल का एक्सीलरेशन जो कि कांस्टेंट है हमें दिया है that is the 3 meter per second square. Guys हमसे पूछा है t equal to five second में पार्टिकल कहाँ होगा, तो हमने सपोज कर लिया कि after t equal to five second particle की पोजीशन हमने कुछ ऐसे बता दी कि पार्टिकल कहीं यहाँ पे होगा और पार्टिकल ने कुछ डिस्टेंस फाइव सेकेंड में ट्रेवल किया होगा और पार्टिकल की कुछ फाइनल वेलोसिटी भी है, एक्सीलरेशन अभी भी होगा पार्टिकल का थ्री मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो गाइज हमसे पार्ट वन में क्या पूछा गया है, फाइव सेकेंड में पार्टिकल के द्वारा ट्रेवल किया गया डिस्टेंस। हमें पता है कि अगर हमें पार्टिकल का डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम होता है, अगर एक ही डायरेक्शन में पार्टिकल मूव कर रहा है, तो हम मोशन की सेकेंड इक्वेशन लिख सकते हैं that S equal to U T plus half A T square. तो अगर हम मोशन की सेकेंड इक्वेशन को पुट करते हैं तो यहाँ पे हमें डिस्टेंस निकालना है, तो वी कैन से एस सिर्फ मैग्नीट्यूड ले रहे हैं, यू की वैल्यू हो जाएगी टेन और टाइम की वाइज अगर हम बात करें तो टाइम हम कितना लिखने वाले हैं, फाइव सेकेंड, तो फाइव प्लस हाफ एक्सीलरेशन हमें क्या दिया है that is the acceleration three और टाइम स्क्वायर की वैल्यू गाइज यहाँ से होने वाली है that is the twenty five. Guys एक बात मैं आपको यहाँ पे मेंशन करने वाला हूँ कि जब भी हम वन डी के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो हमें साइन कन्वेंशन लेना रहता है और ये हमारी विश के ऊपर है कि हम राइट वर्ड को पॉजिटिव लें या लेफ्ट वर्ड को पॉजिटिव लें। तो हमने राइट की डायरेक्शन को पॉजिटिव कंसीडर किया, लेफ्ट की डायरेक्शन को नेगेटिव। तो जो भी क्वांटिटी राइट की डायरेक्शन में है उनको हमने पॉजिटिव ले लिया, बाकियों को नेगेटिव। तो सभी राइट में थी तो सबको पॉजिटिव। ये हमारा साइन कन्वेंशन हुआ। गाइज हमने यहाँ से इसको कैलकुलेट किया तो क्या वैल्यू आने वाली, let us see that is the fifty plus seventy five by two और गाइज यहाँ से वैल्यू आ रही है that is the eighty seven point five और यूनिट हो जाएगी मीटर। तो ये तो हो गया हमारे फर्स्ट पार्ट का आंसर कि पार्टिकल के द्वारा फिफ्थ सेकंड में ट्रेवल किया गया डिस्टेंस।
आइए अब बात करते हैं पार्ट टू की। पार्ट टू में हमसे क्या पूछा है गाइस कि पार्ट टू में हमें बताना है पार्टिकल के द्वारा फिफ्थ सेकंड में ट्रेवल किया डिस्टेंस, राइट, पार्टिकुलर फिफ्थ सेकंड में ट्रेवल किया गया डिस्टेंस। तो फिफ्थ सेकंड का मतलब क्या होता है गाइस, आगे इसको अंडरस्टैंडिंग करते हैं। गाइस कभी भी अगर पार्टिकुलर एन एस सेकंड की बात होती है तो उसका मतलब ये होता है कि पार्टिकल ने अगर अपने मोशन को स्टार्ट किया है टी इक्वल टू जीरो से और पार्टिकल का मोशन अगर ख़त्म हो रहा है टी इक्वल टू एन पे, तो particle t equal to zero से टी इक्वल टू एन के बीच में जो डिस्टेंस कवर किया उसको मार्कअप करो और पार्टिकल ने t equal to N minus one में जो डिस्टेंस कवर किया उसको लिख लो। इन दोनों का जो डिफरेंस होगा वो बताता है कि लास्ट के एक सेकंड में पार्टिकल ने क्या डिस्टेंस कवर किया है और लास्ट के एक सेकंड में जो डिस्टेंस पार्टिकल कवर करता है उसको बोलते हैं एन एस सेकंड का कंसेप्ट। तो इस पार्टिकुलर प्रॉब्लम में अगर हम देखें तो फिफ्थ सेकंड का मतलब होगा कि पार्टिकल के द्वारा फाइव सेकंड में ट्रेवल किया गया डिस्टेंस माइनस पार्टिकल के द्वारा फोर सेकंड में ट्रेवल किया गया डिस्टेंस, तो पता चल जाएगा लास्ट के एक सेकंड में पार्टिकल ने क्या डिस्टेंस कवर किया। गाइस वैल्यू हमें सब पता है कि इनिशियल वेलोसिटी पार्टिकल की कितनी है ten, that is the U T plus half A T square, A की वैल्यू थ्री है और टी स्क्वायर मतलब five, that is the twenty five और ये वैल्यू एट्टी सेवन पॉइंट फाइव ही आने वाली है, माइनस फोर की, दैट इज द टेन, हमने ब्रैकेट का यूज किया into four, guys half three, और यहाँ पे अगर टाइम की बात करें that is the four square sixteen. Guys जैसे हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ से वैल्यू कितनी आने वाली है, ये तो हमारा हो गया एट्टी सेवन पॉइंट फाइव जो कि हमने प्रीवियस केस में अभी कैलकुलेट ही किया है, और यहाँ से this value can be written as forty and this can be written as two से सिक्सटीन हमने कैंसिल आउट किया, that is the eight three जा ट्वेंटी फोर। तो गाइज यहाँ से वैल्यू कितनी आने वाली है अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं डेट विल इक्वल टू, अगर हम इसको यहाँ से देखें डेट इज द ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव। तो ये गाइज हमारा क्या है, ये पार्टिकुलर फिफ्थ सेकंड में ट्रेवल किया गया डिस्टेंस है। मतलब हम ये बोलेंगे कि पार्टिकल ने फिफ्थ सेकंड लास्ट के फिफ्थ टोटल फिफ्थ सेकंड और फोर सेकंड के बीच में जो वन सेकंड आया उसमें पार्टिकल ने twenty three point five metre distance cover की।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।